पूरे देश में हल्ला किया जा रहा है भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार का सिरमौर है भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी। उससे बड़ा कोई और भ्रष्ट ये प्रमाणित कर चुका है केजरीवाल ने जो अपनी दिल्ली विधानसभा में भाषण दिया उसके माध्यम से। देश में जिस तरह से सांप्रदायिकता बढ़ रही है, बेरोजगारी, भुखमरी, महिलाओं के ऊपर अत्याचार, और ये सरकार झूठ बोली है, सभी संवैधानिक संस्थाओं को नियंत्रित करके उसको बर्बाद किया जा रहा है, बेचा जा रहा है संस्थाओं को और एक ही व्यक्ति को दिया जा रहा है जिसका नाम है अडानी। मनुवादी लोग तो आरोप लगाने में मास्टर है, झूठ को सच करना और सच को झूठ करना, तो वो करता है तो उससे हम लोग डर जाएं क्या? और बीजेपी संविधान विरोधी है, सेकुलरिज्म का विरोधी है, समाज विरोधी है, दलित पिछड़ों के हक को मारने वाली है। अवतार हैं महिलाओं पर जुल्म कराने के अवतार हैं, अवतार हैं दलित पिछड़ों के हक को मारने के अवतार हैं, अवतार हैं भ्रष्टाचार के सिरमौर बनने के अवतार हैं। मुख्य धारा की जो मीडिया है वो दबाव में है। अब जब हम लोग आएंगे तो उसको मौका मिलेगा मन से लिखने का।
किसके दबाव में है टीवी?
सरकार के दबाव में है, मोदी के दबाव में है, अमित शाह के दबाव में है, अडानी के दबाव में है। बिहार में ही वो ताकत है कि उड़ती चिड़िया को हल्दी लगा देता है।
चौबीस
हर हाल में बीजेपी को जाना है दिल्ली से, दुनिया की कोई ताकत अब नहीं बचा सकती है।
कैसे?
ये है देश की जनता की आवाज।
मैं इस समय आरजेडी दफ्तर में हूं और मेरे साथ आरजेडी के सीनियर नेता पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी हैं। आ, क्या लग रहा है सर, आपके यहाँ से शुरू हुआ था, आरजेडी जेडीयू ने कोशिश की कि देश भर में विपक्षी एकता बनाएंगे, अब तो देश का नाम ही बदलवा दिए आप लोग, बदलवा रहे हैं आप लोग की वजह से।
देश का नाम रोशन कर रहे हैं, बदलवा नहीं रहे हैं, नाम तो वही है। ये नाम बिहार से जो इंडिया की मीटिंग शुरू हुई उससे देश का नाम रोशन हुआ। इसके लिए धन्यवाद जाता है लालू प्रसाद यादव जी को, तेजस्वी यादव जी को, कि उन लोगों ने ये काम किया। चूँकि देश में जिस तरह से सांप्रदायिकता बढ़ रही है, बेरोजगारी, भुखमरी, महिलाओं के ऊपर अत्याचार, और ये सरकार झूठ बोली है, सभी संवैधानिक संस्थाओं को नियंत्रित करके उसको बर्बाद किया जा रहा है, बेचा जा रहा है संस्थाओं को और एक ही व्यक्ति को दिया जा रहा है जिसका नाम है अडानी। और दूसरी ओर पूरे देश में हल्ला किया जा रहा है भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार का सिरमौर है भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी। उससे बड़ा कोई और भ्रष्ट ये प्रमाणित कर चुका है केजरीवाल ने जो अपनी दिल्ली विधानसभा में भाषण दिया उसके माध्यम से। हिंडनबर्ग ने प्रमाणित कर दिया, दोबारे भी आ गया है, कैग ने भी बता दिया।
मेरा सवाल वो नहीं था, मैं भ्रष्टाचार पढ़ाऊंगा। मेरा सवाल ये था कि आप लोगों ने इंडिया नाम रख लिया अपने गठबंधन का, नतीजा बीजेपी संविधान बदलने जा रही है, तो आप लोगों की वजह से ही भारत का संविधान बदल रहा है ना, ये आरोप लग रहा है आप लोगों पर।
आप लोग भारत नाम, इंडिया देश के नाम का राजनीति के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं।
आरोप लगा, मनुवादियों को आरोप लगाने के लिए मना किए हैं क्या? मनुवादी लोग तो आरोप लगाने में मास्टर है, झूठ को सच करना और सच को झूठ करना, तो वो करता है तो उससे हम लोग डर जाएं क्या? जो नाम रखा गया है वो सही रखा गया है,
आ, आपके गठबंधन का एक नेता है उदयनिधि, उन्होंने तो धर्म पर ही हमला कर दिया।
इंडिया। और इसको नाम पेरियारे साहब धर्म पर हमला करते आए हैं वहां से, तो क्या हो गया उससे? रामास्वामी नायकर पेरियार के खानदान के वो हैं,
बीजेपी कह रही कि आप लोग धर्म विरोधी पार्टी गठबंधन है, कांग्रेस भी सख्ते में है, कुछ बोल नहीं रही है।
और बीजेपी संविधान विरोधी है, सेकुलरिज्म का विरोधी है, समाज विरोधी है, दलित पिछड़ों के हक को मारने वाली है, तो हम उसकी बात करें क्या? कि हम अपनी बात करेंगे?
अब इंडिया तो नाम से हटा रही है, वो कह रही है कि भारत सिर्फ भारत होगा। क्या करिएगा आप लोग अब?
भाई अभी जब तक है जो करना है कर लो, चौबीस के बाद तो फिर आके हम लोग इंडिया उसको दुरुस्त कर देगी।
कह रहा है ख्याल, टीवी अखबार वाला कह रहा है आप लोग ख्याली पुलाव देख रहे हैं, अभी तो अट्ठाईस दल हुए हैं, अट्ठाईसों दल में कोई बातचीत नहीं हो रही है, आप लोग आपस में लड़ के मर जाइएगा।
<laughs> न कोई अच्छा कोई इस धरती पर आया है जिंदा रहने? अजर अमर है क्या कोई धरती पर? नहीं नहीं, अरे जब जिसको भगवान कहते हैं भगवान अजर अमर नहीं रहा, कोची के अवतार है?
है बीजेपी, मोदी जी कल की अवतार हैं,
हाँ अवतार हैं, महिलाओं पर जुल्म कराने के अवतार हैं, अवतार हैं दलित पिछड़ों के हक को मारने के अवतार हैं, अवतार हैं भ्रष्टाचार के सिरमौर बनने के अवतार हैं, तो अवतार हैं।
उनका कंट्रोल देख रहे हैं पार्टी पर, किस तरह से उनका कंट्रोल है पार्टी पर, किसी कीमत पर उनके नेता जो हैं कभी भी बदजुबान पार्टी से विद्रोह नहीं करते हैं।
इसका माने वो डिक्टेटरशिप है। हम लोग हैं जिंदा जनतंत्र में, डेमोक्रेसी में हम लोग जिंदा हैं, तो डिक्टेटर तो कुछ करेगा तो उसको अवतार मान लेंगे। हिटलर भी था।
लोकतंत्र के दम पर आए हैं सर मोदी जी।
इंडिया भी लोकतंत्र के दम पर चौबीस में आ रही है। कर्नाटक में पता चल गया ना,
बिहार में कितनी सीटें जीत रहे हैं आप लोग?
बिहार में, बिहार में टोटल सीट इंडिया को जाएगा, चालीसों सीट।
लेकिन लोग आंकड़ा तो सर्वे बता रहा है कि दलित मुस्लिम पिछड़ों का कॉम्बिनेशन बना रही है बीजेपी, और बीजे इस बार बिहार में खेला होगा।
ये कौन बना रहा है आंकड़ा, कौन आंकड़ा निकाल रहा है, कौन खेला की बात कर रहा है?
अरे टीवी अखबार कह रहा है
वही ना, टीवी अखबार किसका है? अडानी का। टीवी अखबार के बारे में तो हम लोगों के नेता ने कह दिया
क्या?
कि जो मुख्य धारा की जो
हम्म,
मीडिया है वो दबाव में है।
हम्म, हम्म।
अब जब हम लोग आएंगे तो उसको मौका मिलेगा मन से लिखने का।
किसके दबाव में है टीवी अखबार?
सरकार के दबाव में है, मोदी के दबाव में है, अमित शाह के दबाव में है, अडानी के दबाव में है।
तो बिहार में तो आप लोग की सरकार है, आप लोग दबाव बना के दिखाइए मीडिया पर।
नहीं, वो स्टेट से नहीं हो सकता ना, ये तो बनता है सेंट्रल से है।
लोग कह रहे हैं नीतीश कुमार लालू जी में ठीक नहीं चल रहा है, गठबंधन कब टूट जाएगा।
ख्याली पुलाव बनाते रहे लोग,
आप लोगों ने बीजेपी, बीजेपी की सरकार चल रही थी यहाँ मिला जुला के, आप लोगों ने यहाँ बीजेपी की सरकार गिरवा दी, नीतीश जी को अपने पाले में कर लिया।
हम काहे के लिए खराब करेंगे सरकार के? अरे बिहार की जनता का दबाव में ये सब हुआ है,
2024 में क्या लगता है आप लोग एकदम जो यहाँ से लालू जी और नीतीश जी सबसे ज़्यादा एक्टिव दिख रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि लालू जी को फिर से सीबीआई सुप्रीम कोर्ट में है, जमानत खत्म हो जाएगी, जेल जाएंगे और नीतीश कुमार फिर पाला बदल लेंगे।
तो जेल से कौन डर रहा है? कोई डर रहा है क्या जेल से? 2024 में जो है वो नहीं रहेगा दिल्ली के गद्दी पर।
ये कहाँ से आता है इतना भरोसा? ना टीवी है ना अखबार है, आप लोग खाली 40 सीट जीत के मोदी जी को हरा दीजिएगा।
अरे भाई, ये टीवी अखबार कहाँ चल गया था? 74 में, 77 में था। संवाद पहुंच गई है गांव-गांव तक।
प्रधानमंत्री कौन होगा?
फिर प्रधानमंत्री, मैंने शादी होने से पहले बता दें कि बच्चा कौन होगा। क्या बात करते हैं आप?
दूल्हा तो पता चलना चाहिए ना शादी के लिए।
अरे ना ना ना, आप लोग तो चाहते हैं कि शादी के पहले ही कौन बच्चा होगा ये भी बता दिया जाए।
गठबंधन रहेगी।
एकदम रहेगी, मजबूत रहेगी, अटूट रहेगी।
ये एक सवाल लोग जानना चाह रहे हैं, चूँकि बिहार में मैं हूँ, अ, क्या ऐसा है जो बिहार के लोगों की तरफ देश देख रहा है? उन लोगों को लग रहा है कि नीतीश कुमार लालू यादव ने इनिशिएटिव लिया, 28 दलों को आप लोगों ने जुटा तो लिया है, 3 बैठकें भी हो गई, लेकिन टीवी अखबार की लगातार कोशिश है कि ये गठबंधन टूट जाए।
बिहार में ही वो ताकत है कि उड़ती चिड़िया को हल्दी लगा देता है। और लालू यादव हैं यहाँ, याद रखिएगा।
लालू जी की क्या भूमिका देख रहे हैं?
लालू जी की भूमिका देश को जोड़ने की है, प्यार मोहब्बत बढ़ाने की है और फिरका प्रस्त ताकतों को, ताकतों को समाप्त करने की है।
लेकिन बीजेपी का सोशल इक्वेशन बहुत बढ़ रहा है बिहार में, आप समझ नहीं रहे हैं सर, या आप लोग नज़रअंदाज कर रहे हैं।
हाँ
जिस तरह से वो एससी एसटी ओबीसी जो आपकी सोशल जस्टिस की लड़ाई थी उसको अब बीजेपी आगे बढ़ा रही है।
चलिए, हाँ ठीक है। अब, अब उसको बीजेपी को सोशल जस्टिस सुनने लगा। mohanbhagwat जी से पूछिए ना कौन सा सोशल जस्टिस चाहते हैं।
अरे वो तो कह रहे हैं, उन-, उन्होंने तो हिंदुस्तान बोलना बंद कर दिया, कह रहे हैं कि भारत बोलेंगे हम।
अब क्या क्या चीज़ बोलना बंद करेंगे अभी कहना मुश्किल है।
पिछड़ा प्रधानमंत्री है, लोग कह मोदी जी पिछड़े नहीं मानते आप उनको, बैकवर्ड नहीं मानते।
हाँ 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 हाँ, कब से हो गए पिछड़ा वो?
कब से पिछड़ा हुआ? आपने देखा है गुजरात का हिस्ट्री? और देखे हैं कि पहले पिछड़ा थे। मुख्यमंत्री बनने के बाद पिछड़ा में उनकी जाति को लाया गया है प्रधानमंत्री के बनने के लिए। पिछड़ा कब थे?
आप लोग को कॉन्फिडेंस है, भरोसा है कि हरा हार जाएगी बीजेपी 2024 में?
हर हाल में बीजेपी को जाना है दिल्ली से, दुनिया की कोई ताकत अब नहीं बचा सकती है।
कैसे?
ये है देश की जनता की आवाज, मतदाताओं की आवाज।
वन नेशन वन इलेक्शन होगा, एक चुनाव होगा, आप लोग की सरकार भी जाएगी।
तो क्या कर लेगा उसमें, क्या कर लेगा? सरकार तो बनती है जाने और आने के लिए, कौन नया बात हो गया जाएगी?
ये एक, एक देश एक चुनाव के पक्ष में हैं आप लोग?
एकदम नहीं है। हमारा संविधान कहता है कि एक बार पाँच साल के लिए उसको चुना जाता है, जब तक कि वहाँ की लोग नहीं चाहेंगे, वहाँ की सर जो विधानमंडल के लोग नहीं चाहेंगे, तब तक कैसे हो जाएगा?
लोग कह रहे हैं कि जैसी लालू जी की जमानत खत्म हुई विपक्षी एकता टूट जाएगी।
<laughs> कहा तो कि वही सब स्वप्न देखने दीजिए ना, क्या करता है। अच्छा, यही स्वप्न देख देख के जिंदा रहते हैं कुछ लोग। कुछ लोग अपना टीआरपी बढ़ाते रहते हैं, कुछ लोग अपनी अपनी पार्टी में, जैसे भाजपा में कुछ लोग ये लालू जी के खिलाफ बोल करके अपना बढ़ाते रहते हैं, हैसियत वहाँ बढ़ाने की कोशिश करते हैं।
हम्म। बिहार में बीजेपी को 40 सीटों पर नजर है। वो कह रहे हैं कि हमारा सबसे मजबूत किला होगा और अब तक बिहार में कह रहे हैं कि पहली बार हम पूर्ण बहुमत की सरकार भी बनाएंगे विधानसभा में।
देखते रहिए ना कि क्या होता है बिहार में। वो तो उसी दिन पता चल गया था बिहार में पूर्ण बहुमत की सरकार बनेंगे, जिस दिन आए थे अमित शाह डंका के चोट पर मीटिंग करने के लिए मोतिहारी में, आ उधर महागठबंधन की मीटिंग हुई थी पूर्णिया में, तो फ्लॉप कर गए थे ना।
लेकिन
अभी फिर आ रहे हैं तीस तारीख को।
बैकवर्ड को तो जोड़ रहे हैं ना
नहीं नहीं, अभी फिर आ रहे हैं, तो अठारह को या सोलह को आ रहे हैं। सुपर फ्लॉप मीटिंग होगी अमित शाह की।
आप। देश के, अगर आप टीवी अखबार देखेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे सब कुछ बीजेपी के पक्ष में है, लेकिन अगर आप बिहार आएंगे और ख़ासकर बिहार के लोगों से बात करेंगे, बिहार में सत्ता पक्ष के जो लोग हैं, फिलहाल अभी जेडीयू आरजेडी के गठबंधन है, उनके नेताओं से बात करेंगे तो फिर आपकी प्रतिक्रिया बदल जाएगी। जैसी टीवी अखबार देखेंगे लगेगा बीजेपी बीजेपी, जैसी टीवी अखबार से हटकर रोड पर जाएंगे तो लगेगा बीजेपी जा रही है। आप लोग बताइए, आप लोग को क्या लगता है, क्या इंडिया नाम का जो गठबंधन है जिसकी वजह से अब देश का नाम भी बदल रहा है, क्या सचमुच बीजेपी घबरा गई है, डर गई है, इसलिए वो नाम को ही हटा रही है? जानकार कह रहे हैं कि इस तरह के फैसले हो सकता है कि बीजेपी को नुकसान करे 2024 में। बिहार में बहुत सारे बदलाव को बिहार प्रतीक रहा है, चाहे इंदिरा गांधी की इमरजेंसी के खिलाफ यहाँ एकता बनी थी। अभी भी बीजेपी के लिए बिहार एक अभेद किला है। मोदी दो बार चुनाव जीत चुके हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार बना चुके हैं, लेकिन बिहार में बीजेपी अभी भी तीसरे नंबर की पार्टी है।
तीसरे नंबर में सीटों की संख्या में नहीं कह रहा हूँ, सीटों की संख्या के मामले में वो दूसरे नंबर पर है, लेकिन सरकार बनाने के मामले में वो तीसरे नंबर पर है। हमेशा से उसने गठबंधन की सरकार बनाई। क्या लगता है आप लोगों को, क्या 2024 में बीजेपी लोकसभा में कितनी सफलता प्राप्त करेगी बिहार में? क्या वो जेडीयू आरजेडी गठबंधन से लड़ पाएगी, जीत पाएगी? आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। shambhu Kumar Singh, national Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।